कि नमस्कार दस्वाई में तुमारी हों मैं आपका स्वागत है मैं शुस्मत्यागियाद बनाना जारे हूं भिंडी रेसेपी इन सीम्पल दे अज हम भिंडी बनाएंगे बहुत ही साधर हैं तरीके से या इन्हें भिंडी मसालग भी कह सकते हैं तो चलिए आज भिंडी कैसे अगर आप मेरे चैनल पर नहीं है तो लाल बटन को दबा करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल बटन को दबा करके नोटिफिकेशन को ओन कर लीजिए ताकि आपको मिले मेरी रैसिपिल सबसे पहले लिए और मैंने धूकर लिया है एक मेडियम साइज प्यास और मेडियम साइज तमाटर यहीं मैंने काट लिया था अब हम भिंडी को भी काट लेंगे भिंडी को आप देख लीजिए कि इनमें गिंडार ना हो शादी से पहले मैं तो भिंडी नहीं काट थी क्योंकि इनमें गिंडार होती है मुझे बहुँ डल लगता था अब तो आप चाहे जिसका भी इस्तेमाल कर सकते हैं और आधा चम्र जिसमें डालेंगे हम अजवाइन भिंडी अजवाइन नहीं बनती है अर्विवर भिंडी इससे भूल लेंगे और एक पिल शीन डाल देंगे इने भी भूल लेंगे और अब चुम ने प्याज काते रखिए एक म ज्यादे नहीं होनी है अब हम मसाले आट करेंगे एक चम्र नमक डाल देंगे एक चम्र हम धनिया पाउडर एक चम्र आधा चम्र सोरी हल्दी आधा चम्र मिर्च और आधा चम्र धनिया पाउडर मिर्च और नमक आप स्वादा मसाल लें आप चाहे तो इसमें लेस्तन अध दो तिन मिन बात धकन हटाएंगे और मसाला हुमारा पक चुका है अब हम अपने भेंडिया एट करेंगे सोरी में आपको दिखाना भूल गई थी और चलाने के बाद उन्हें धक देंगे इसमें हमें पानी नहीं डालना है ऐसे ही धकते नहीं है और गैस को हम कम कर देंगे और पांच मिनट बाद अपने ढखकन हटाएंगे और देखेंगे हमारी सब्जिया बनी है कि नहीं बन तो गई है लेकिन इसमें थोड़ी सी कमी है फिर से हम इसे ढख देंगे चला कर थे हीट हम कमी रहने देंगे कि यह दो-तीन मिल्ट हो गए है और किट ने ढखकन हटाया तो हमारी सब्जी बन चुकी है और देखें कितने अच्छी बनी है कि खिरी-खिरी बनी है इसम और यह कच्छी भी नहीं है तो अगर हम इसे सर्विम उपलम में कर लें गए और खाने के लिए सर्व करेंगे इसे ह भी साथ खा सकते हैं बहुत ही टेश्टी लगती है और बहुत हरी सब्जी है तो हेल्दी तो है तो देखे ना बिंडी मसाला बनाना कितना आसाने फटा-फट से बन गया है और अगर आप टामाटा का इस्तमाल ना करना चाहें तो इसकी जगह आप आधे चमच अउचल और आपको भिंडी मसाला कैसा लगा प्लीज कमेंट करके बताएगा और बताएगा किस-किस को भिंडी काटने से डल लगता है और प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब किजी लाइक किए शेयर किजी देखने के लिए थेंक्यू कर दो